हेलो फ्रेंड्स, मैं malikakhurana healthy recipe home में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम गाजर मूली का instant achar बनाएंगे। ये बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए achar बनाना शुरू करते हैं। achar के लिए हमने सबसे पहले ये मूली, गाजर और हरी मिर्च ले ली है। इन सबको अच्छे से वॉश करेंगे और फिर हम मूली और गाजर को पील कर देंगे, इसके छिलके उतार देंगे और इसे लंबा लंबा काट लेंगे। आप रेड या ऑरेंज कोई भी carrot ले सकते हैं। Carrot, radish, green chillies तीनों को हमने काट लिया है। अब इन वेजिटेबल्स को हम किसी किचन टॉवल या नैपकिन किसी पे भी ड्राई करने के लिए डाल देंगे। अब इसे हम 20-25 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ी सूख जाए। अब हम क्यूमिन सीड्स को रोस्ट कर लेते हैं। लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। अब इसे हम एक प्लेट में डालकर ठंडा करते हैं और फिर मिक्सी में पीस लेंगे। गाजर, मूली, मिर्च ड्राई हो गए हैं तो इसे हम एक बड़े बॉल में डाल लेंगे। अब इसमें हम नमक अकॉर्डिंग टू your test, लाल मिर्च 1 टीस्पून, राई सीड्स 2 टीस्पून, आप राई की जगह मस्टर्ड सीड्स भी ले सकते हैं, रोस्टेड जीरा 1.5 टीस्पून। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। Mix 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 and mix. अब इसमें हम 2 टेबलस्पून विनेगर डाल देंगे। अब हम फिर से मिक्स करेंगे और ये देखिए instant achar रेडी है। अब इसे हम एक कंटेनर में डाल देंगे। ये तुरंत खाने के लिए रेडी है। achar की शेल्फ लाइफ 7 से 10 दिन है। इसे हम फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। अब आप भी ये instant achar बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए।